नमस्कार दोस्तों, मैं रंजीत आपके सामने एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हो गया हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं जो पिछले कई दिनों से मैंने कई वीडियो एनपीएस यानी pran number जनरेट करने की प्रक्रिया पर मैंने वीडियो डाला हुआ है। उन वीडियो को देखते हुए जो जो भी प्रश्न मेरे दोस्त हमसे पूछते से उसका मैं आंसरिंग करते जाता हूं और उन सबको आंसर देते जाता हूं कि किस प्रकार से जो भी प्रॉब्लम आ रहा है pran number जनरेट करने में उसका कैसे सोल्यूशन होगा। इतने वीडियो बनाने के बाद भी बहुत सारे मेरे दोस्तों का प्रश्न ये आ गया है कि मेरा रिकॉर्ड फाउंड नहीं दिखा रहा है या मेरा pran number आ गया है। और सबसे बड़ा प्रश्न है कि pran number आने के बाद मेरे फॉर्म में कोई ना कोई गलतियां हो गई, जैसे किसी के नाम में गलती हो गया है, किसी के रिटायरमेंट डेट में गलती हो गई है, किसी के पिताजी के नाम में गलती हो गया, किसी के अकाउंट नंबर में गलती हो गया है, किसी के एक डिजिट इधर उधर लिखने में गलती, किसी के मोबाइल नंबर में गलती हो गया है। तो इस पूरी वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इन सारे जो प्रॉब्लम हुए हैं फॉर्म अप्लाई करते समय और जिनका pran number आ गया है या नहीं आया है, तो ये जो जो प्रॉब्लम हुए हैं, मतलब एक तरह से फॉर्म में त्रुटि हो गई है, उसे कैसे सुधारा जाए पूरी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को जानते हैं कि कैसे इन गलतियों को सुधारा जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको एक फॉर्म दिखा रहा हूं जिसके माध्यम से आप इन जितने भी मैंने लाइन से गिनाए हुए, जैसे नाम में गलती, पिता के नाम में गलती, mobile number, email ID, bank खाता, एड्रेस में गलती, फोटो या सिग्नेचर में गलती, जो भी ये गलतियां हुई है, रिटायरमेंट डेट में गलती या ज्वाइनिंग डेट में गलती, आपका pran number जनरेट हो चुका है तो उसे कैसे सुधारें। उसे सुधारने का प्रक्रिया जो है मैंने एक बार पहले भी बताया था कि एस टू फॉर्म और एस सेवन फॉर्म से आप किसी प्रकार की जो जो गलतियां उसे सुधार सकते हैं। आज उस एस टू जो फॉर्म है सुधार करने का, उस फॉर्म को मैं दिखाऊंगा और दिखाने के बाद उसमें क्या क्या भरना है इसके बारे में मैं बताऊंगा। और दूसरी बात कि वो फॉर्म जो है कहां से अपलोड करना है वो भी मैं बताऊंगा और कहां जमा करना है। देखिए दोस्तों, ये जो है आपको फॉर्म जो है ये एस टू फॉर्म है। मैंने क्या है, गूगल से आप जाइएगा और गूगल पर लिखिएगा NPS S two form, तो आपको ये फॉर्म आपको मिल जाएगा वहां पर। इसके माध्यम से आप क्या कीजिएगा, जो भी आपकी गलतियां हैं उसे कैसे करेक्शन, इसे भरने की प्रक्रिया क्या है, मैं इसमें आपको पूरी डिटेल बता देता हूं। सबसे पहले देखिए, ऊपर का जो भी ये दोनों बॉक्स है वो आपको नहीं भरना है, आपको सीधे तौर पर भरना है। यहाँ पर देखिए, आपका यहाँ पर जो इंक्लोजमेंट नंबर लिखा हुआ है, आप जिनका इंक्लोजमेंट नंबर है वो इंक्लोजमेंट यहाँ पर नंबर भर देंगे। और जिनके पास pran number है वो क्या करेंगे, यहाँ पर अगर इंक्लोजमेंट नंबर है तो उसके अनुसार आप भर दीजिए। मान लीजिए इसका प्राण नहीं आया है, आप फिर भी सुधार करना चाहता है तो इंक्लोजमेंट नंबर से भर देगा।
अब आते हैं यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर देखिए change correction subscription master details, यहाँ पर जो है अगर आपको क्या चेंज करना है, अब देखिए प्रान कार्ड इशू है या यहाँ पर आपको डिटेल इशू करना है तो उसमें आपको टिक करना होगा। अगर आपका प्रान कार्ड बन गया है तो देखिए यहाँ पर परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर है ना, इसमें आपको अपना pran number डालना होगा। और इसमें आपको जैसे change correction of subscription master details, तो अगर आपके जैसे नाम या कुछ में डिटेल्स में गलती हो रहा है तो आपको इसमें टिक कर देना है ऊपर वाला में, ठीक है दोस्तों। उसके बाद जो है आपका जैसे किसी का शादी हो जाता है तो एसएमटी कर सकती हैं, अगर पहले कुमारी था अब करना चाहती हैं एसएमटी तो आप एसएमटी कर सकती हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो डिटेल्स है पर्सनल डिटेल, इसमें आप सही सही भरिएगा। आपको अगर कोई एक चीज मान लीजिए मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी या नाम सुधारना है या नाम में कोई स्पेलिंग सुधारना है, फिर भी आपको ये टोटल फॉर्म भरना होगा। तो सबसे पहले इसे आपके कीजिएगा कि सबसे फर्स्ट नेम जो है जैसे जैसे आप इसमें लिखा हुआ है वैसे वैसे आप शुद्ध और अच्छे से भरिएगा, इसमें गलती नहीं कीजिएगा क्योंकि ये आपका सुधरने वाला है। पिता का नाम भरिए, मदर नाम भरिए, और जो भी इसमें देखिए आप जो है डेट ऑफ बर्थ आपका जो सही है वो डेट ऑफ बर्थ भरिए, और यहाँ पर जो टिक करना है वो टिक कर दीजिए। केवाईसी नंबर मान लीजिए आपका आधार कार्ड है तो उस आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर आप डाल दीजिए, ठीक है, क्योंकि ये कोई ना कोई डॉक्यूमेंट के माध्यम से स्पॉन्सर नेम है, मतलब स्पॉन्सर नेम मतलब अपना ही नाम यहाँ पर डालिए। अगर पैन कार्ड आपका है तो यहाँ पर पैन कार्ड है, यानी जो डिटेल्स इसमें भरना है वो सिंपल ही है। अब आपको भरना है कि किस आधार पर आप इसे कह रहे हैं कि मेरा ये गलती हो गया है, तो आप उस आधार को जैसे प्रूफ आइडेंटिटी है तो इसमें वोटर आईडी है, ड्राइविंग लाइसेंस है, खासकर आप आधार कार्ड, आधार कार्ड या पैन कार्ड जो भी है, देखिए यहाँ पर आधार है ना, इस नंबर को आप चूज कर सकती हैं। यहाँ पर आधार नंबर की रिक्वायर्ड नहीं रखी गई है, लेकिन इसमें से पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट या वोटर आईडी कार्ड के माध्यम से यहाँ पर नंबर आपको कोई ना कोई देना ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं प्रूफ ऑफ एड्रेस। एड्रेस के लिए आप यहाँ पर क्या प्रूफ लगाती हैं उसको भी आपको टिक करना होगा और ये सबमिट करना होगा। फिर आ जाता है कि आपका कॉरेस्पॉन्डिंग डिटेल्स का है, अगर सेम डिटेल्स है तो आप उसे सेम कर दीजिए, अगर सेम डिटेल्स नहीं है कोई और है तो आप उसे कोई और यहाँ पर भरिएगा। ये सिंपल बात है। और उसके बाद परमानेंट एड्रेस का जो है वो एड्रेस कीजिएगा। कॉन्टैक्ट डिटेल यानी जो आपका मोबाइल नंबर दी है, अगर उसमें सुधार करना चाहती हैं तो आप मोबाइल नंबर यहाँ पर जो नया वाला देना चाहती है उसको अपडेट यहाँ पर डाल दीजिएगा। अदर डिटेल में है जो कि आप सर, सरकारी है, सेल्फ एम्प्लॉय है, अगर गवर्नमेंट सेक्टर में तो यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट सेक्टर है ना, आप गवर्नमेंट सेक्टर नहीं, जो आपको pran number online करते समय जो चीज़ है उसमें आपको ये चीज़ें डालना होगा, ठीक है। और डालने के बाद यहाँ पर दोस्तों टायर वन जो भी है, यहाँ पर बैंक डिटेल है, बैंक डिटेल आप डाल दीजिए। यहाँ पर टायर वन है तो टायर वन में ही बैंक डिटेल है, टायर टू में आपको नहीं डालना होगा। नॉमिनेशन नेम में आपसे गलती हो गई है तो यहाँ पर नॉमिनेशन नेम भी आपको डालना होगा। अगर पहले से डाला हुआ है तो फिर भी आप इसमें डालकर दे दीजिए, क्योंकि एस टू जो फॉर्म है ये उसी के लिए है ना, आपसे गलतियां हो गई तो सुधार के लिए। अगर आपने दे चुका, आप दे चुके हैं तो आपका ये चीज़ अपडेट हो गया। फिर आते हैं नीचे, देखिए बाकी जो चीज़ें आपको समझ में नहीं आती है वो चीज़ें आपको छोड़ देना है। यहाँ पर सिग्नेचर आप कर दीजिएगा, सिग्नेचर वो जो डीडीओ ऑफिस सिग्नेचर करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर आपका जो है थंब इम्प्रेशन रहेगा, जो आप यहाँ पर आप अपना नाम लिखकर डेट लिख दीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपका जो है थंब इम्प्रेशन रहेगा। बाकी जो है ये डीडीओ ऑफिस से काम है। जो चीज़ जैसे यहाँ पर नाम देना है, मान लीजिए एडिशनल नॉमिनेशन नेम और जोड़ना है तो फर्स्ट नेम में आपको जोड़ना होगा। उसके बाद एड्रेस करना होगा, यहाँ पर नॉमिनी का एड्रेस लिखना होगा। रिलेशनशिप क्या है ये चीज़ भरना होगा, केवल एक ही अगर नॉमिनी का नाम दिया है तो एक ही का चीज़ यहाँ पर जोड़ना होगा, ठीक है। जोड़ने के बाद यहाँ पर सिग्नेचर और थंब यहाँ पर अपना करना होगा और ये फॉर्म को आप सबमिट कर। इस तरह से इसे भरने के बाद दोस्तों जो भी ये डिटेल्स है इस डिटेल्स को भरना है, जो चीज़ समझ यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन दिया है कि आप कैसे इसे भर सकते हैं। अब ये जो डिटेल्स है एस टू फॉर्म भरने का, अगर आप इसे टोटल भर कर सकते, देखिए यहाँ पर से लिखा भी है request for change and correction subscription master details and, यहाँ पर लिखा हुआ है ना, यानी ये चेंज करने के लिए एस टू फॉर्म चेंज कर, जो भी गलतियां हैं हमसे, जो भी लोग कहते थे कि सर मेरा ये गलती हो गया, मेरा वो गलतियां हो गया है, तो ये एप्लीकेशन के साथ आप इसे ले जाकर डीडीओ ऑफिस में जमा कीजिए, इससे आपका सुधर जाएगा। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि मैंने फॉर्म में बताया कि कैसे इसको फिलअप करना है और इसे डीडीओ ऑफिस में जमा करना है। इसके साथ जो भी आप प्रूफ देंगे उसे प्रूफ लगाना पड़ेगा। आपको थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन अगर आप इसे जमा करते हैं तो आपका जितने भी डॉक्यूमेंट में गलती किए हैं आप भरते समय में, ऑनलाइन करते समय, वो सारे चीज अपडेट हो जाए। लेकिन जिनकी गलतियां हो इसमें जो भी चीजें आप डालिएगा वो अपडेट हो जाएगा और आपका सुधर जाएगा। भले ही आपका pran number क्यों ना बन गया हो, एप्लीकेशन के माध्यम से इसके साथ एक एप्लीकेशन भी लिखना होगा शुरू में, और उसके साथ आप ये फॉर्म दे, उसके साथ प्रूफ देना होगा और सारी जो गलतियां आपसे हुई है वो सुधर जाएगा। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए जिससे आपकी सारी समस्या का समाधान हो सके, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। जय हिंद दोस्तों।